जय हिंद छात्रों, मैं Ishar Ahmad Competition Community के इस क्वेश्चन एयर प्रोग्राम में आप सभी का स्वागत करता हूं और आशा करता हूं कि आप अपनी प्रतियोगी परीक्षाओं की निरंतरता बिल्कुल बरकरार रखें हैं और साथ में एक युद्ध स्तर पर तैयारी कर रहे हैं। और ये नाम सुन के थोड़ा कंफ्यूजन आया होगा दिमाग में, थोड़ा कंफ्यूज हुए होंगे, तो कंफ्यूज नहीं होना है, आसानी से समझते हैं। जो Question Session प्रोग्राम यूट्यूब में चल रहा है, हफ्ते में चार दिन, सब्जेक्ट वाइज Topic wise वो वैसा ही चलते रहेगा, उसी पे ही आधारित है आपका क्वेश्चन एयर प्रोग्राम, जो कि सिर्फ और सिर्फ मिलेगा हमारे यूट्यूब हमारे Competition Community के मोबाइल ऐप में और Competition Community के वेबसाइट में। अब इसको एक्सेस करने का तरीका भी समझाता हूं, लेकिन उससे पहले याद रखना है इसके फायदे क्या है, इसमें आपके परफॉर्मेंस नजर आएंगे वो कुछ इस प्रकार से होंगे। देखिए कि जो बच्चा पूरे हफ्ते चार दिन अच्छा परफॉर्म करता है और फर्स्ट रैंक में आता है, तो याद रखिएगा उस बच्चे को मंथली करंट मैगजीन जो है, करंट मैगजीन जो मंथली होती है हमारी आती है Competition Community की, वो मिलेगा फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है, ई बुक रीडर के माध्यम से। उसके बाद यहाँ देखिए कि जो बच्चा अगर पूरे महीने भर में परफॉर्म करता है तो उसको पांच टेस्ट सीरीज जो कि आगे आने वाली प्रीलिम्स के लिए Competition Community में हो रही है, तो आपको वो उसका एक्सेस फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा जो बच्चा परफॉर्म करेगा। अब समझते हैं कि ये प्रोग्राम कैसा होगा। तो याद रखिएगा जो बच्चा दो अगर पांच क्वेश्चन सही बनाता है तो उसे दो स्टार मिलेंगे, जो बच्चा सात क्वेश्चन सही बनाता है तो उसको थ्री स्टार, दो बच्चा नौ क्वेश्चन आपका सही बनाता है तो उसको फोर स्टार, जो बच्चा दस के दस सही क्वेश्चंस बनाता है तो उसे फाइव स्टार मिलेंगे। इसी के अकॉर्डिंग ही आपका जो है मेजरमेंट सारा होगा, देन उसके बाद आपका रिजल्ट रिलीज किया जाएगा, ठीक है। और याद रखना है छात्रों कि अगर मोबाइल ऐप डाउनलोड करने के माध्यम से किसी प्रकार से समस्या होगी तो आप Question Session प्रोग्राम में यहाँ देख सकते हैं। Question Session प्रोग्राम के नीचे में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपका मोबाइल ऐप का लिंक दिया हुआ है, उसे क्लिक करेंगे। देन आप गूगल स्टोर में जाएंगे, गूगल स्टोर में डाउनलोड करना होगा उसे, और डाउनलोड करने के पश्चात आपका क्या होगा, उसमें लॉगिन करना होगा। और लॉगिन करने के पश्चात आप देखेंगे कि सामने में आपको क्वेश्चन एयर प्रोग्राम दिखाई देगा। अब जो है आपके लिए चैलेंज आता है, आप दस में से दस क्वेश्चन अगर सही बनाते हैं और आपका अगर आप परफॉर्म करते हैं तो आपको वेबसाइट में आप दिखे जाएंगे, आपका नाम शो करेगा उसमें, ठीक है। इन छात्रों, मैं Ishar Ahmad Competition Community के इस क्वेश्चन एयर प्रोग्राम में आप सभी का स्वागत करता हूं और आशा करता हूं कि आप अपनी प्रतियोगी परीक्षाओं की निरंतरता बिल्कुल बरकरार रखें और साथ में एक युद्ध स्तर पर तैयारी कर रहे हैं। और ये नाम सुन के थोड़ा कंफ्यूजन आया होगा दिमाग में, थोड़ा कंफ्यूज हुए होंगे, तो कंफ्यूज नहीं होना है, आसानी से समझते हैं। जो Question Session प्रोग्राम यूट्यूब में चल रहा है, हफ्ते में चार दिन, सब्जेक्ट वाइज Topic wise वो वैसा ही चलते रहेगा, उसी पे ही आधारित है आपका क्वेश्चन एयर प्रोग्राम, जो कि सिर्फ और सिर्फ मिलेगा हमारे यूट्यूब हमारे Competition Community के मोबाइल ऐप में और Competition Community के वेबसाइट में। अब इसको एक्सेस करने का तरीका भी समझाता हूं, लेकिन उससे पहले याद रखना है इसके फायदे क्या है, इसमें आपके परफॉर्मेंस नजर आएंगे वो कुछ इस प्रकार से होंगे। देखिए कि जो बच्चा पूरे हफ्ते चार दिन अच्छा परफॉर्म करता है और फर्स्ट रैंक में आता है तो याद रखिएगा उस बच्चे को मंथली करंट मैगजीन जो है, करंट मैगजीन जो मंथली होती है हमारी आती है Competition Community की, वो मिलेगा फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है, ई बुक रीडर के माध्यम से। उसके बाद यहाँ देखिए कि जो बच्चा अगर पूरे महीने भर में परफॉर्म करता है तो उसको पाँच टेस्ट सीरीज जो कि आगे आने वाली प्रीलिम्स के लिए Competition Community में हो रही है तो आपको वो उसका एक्सेस फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा जो बच्चा परफॉर्म करेगा। अब समझते हैं कि ये प्रोग्राम कैसा होगा। तो याद रखिएगा जो बच्चा दो अगर पांच क्वेश्चन सही बनाता है तो उसे दो स्टार मिलेंगे, जो बच्चा सात क्वेश्चन सही बनाता है तो उसको थ्री स्टार, दो बच्चा नौ क्वेश्चन आपका सही बनाता है तो उसको फोर स्टार, जो बच्चा दस के दस सही क्वेश्चंस बनाता है तो उसे फाइव स्टार मिलेंगे। इसी के अकॉर्डिंग ही आपका जो है मेजरमेंट सारा होगा, then उसके बाद आपका रिजल्ट रिलीज किया जाएगा, ठीक है। और याद रखना है छात्रों कि अगर मोबाइल ऐप डाउनलोड करने के माध्यम से किसी प्रकार से समस्या होगी तो आप Question Session प्रोग्राम में यहाँ देख सकते हैं। Question Session प्रोग्राम के नीचे में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपका मोबाइल ऐप का लिंक दिया हुआ है, उसे क्लिक करेंगे। देन आप गूगल स्टोर में जाएंगे, गूगल स्टोर में डाउनलोड करना होगा उसे, और डाउनलोड करने के पश्चात आपका क्या होगा, उसमें लॉगिन करना होगा। और लॉगिन करने के पश्चात आप देखेंगे कि सामने में आपको क्वेश्चन एयर प्रोग्राम दिखाई देगा। अब जो है आपके लिए चैलेंज आता है, आप दस में से दस क्वेश्चन अगर सही बनाते हैं और आपका अगर आप परफॉर्म करते हैं तो आपको वेबसाइट में आप दिखे जाएंगे, आपका नाम शो करेगा उसमें, ठीक है।
जय हिंद छात्रों, मैं Ishar अहमद Competition Community के इस Question Session प्रोग्राम में आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं और हमेशा आप लोगों से कहता हूं कि अपनी प्रतियोगी परीक्षाओं की निरंतरता बिल्कुल बरकरार रखिए। मैं आशा करता हूं कि आप अपनी प्रतियोगी परीक्षाओं की निरंतरता बिल्कुल बरकरार रखें। आइए आज का शुभ विचार कुछ इस प्रकार से देखें। इन्हें तो आप भली भांति जानते हैं, हमारे भारतीय पूर्व कप्तान M S Dhoni, mister cool के नाम से जो प्रसिद्ध हैं, जिन्होंने भारत में, भारत को क्रिकेट के क्षेत्र में विश्व विजेता के रूप में प्रदर्शित किया है ना, और बहुत सारी जो है इन्होंने ख्याति दिलाई भारत को, और जो है आज ये रिटायर हो चुके हैं। लेकिन इनकी मानसिकता हमें समझना है अपनी प्रतियोगी परीक्षा की दृष्टिकोण से। याद रखिएगा, प्रतियोगी परीक्षा की हम तैयारी कर रहे हैं, हमें सिर्फ और सिर्फ क्या नज़र आना चाहिए, प्रतियोगी परीक्षा। तो प्रतियोगी परीक्षाओं के दृष्टिकोण से अगर इनकी बात समझे तो कुछ इस प्रकार से देख सकते हैं आप कि सीखना सबसे महत्वपूर्ण है। क्या कह रहे हैं कि सीखना सबसे महत्वपूर्ण है। उसके बाद बोलते हैं एक बार हुई गलतियों को वापस ना दोहराना। आशा यह है कि मान के चलिए कि आप किसी प्रकार से किसी परीक्षा का अटेम्प्ट दे रहे हैं, पहली बार, दूसरी बार या किसी भी प्रकार से, तो अगर उसमें कोई सा सपोर्शन है वो आपसे बना नहीं या बन नहीं पाया और आप उसको अच्छी तरह से कवर नहीं किए हैं, तो याद रखिएगा हमारा दृष्टिकोण होना चाहिए कि सबसे पहली बात उससे हमें सीखना है कि हमने इस पोर्शन को, जो सभी सब्जेक्ट हो, जो सभी विषय हो, जो सभी टॉपिक हो, उस पोर्शन को अच्छी तरह से देखा नहीं।
देन उसके बाद हमारा अप्रोच होना चाहिए कि अब उस गलती को दोहराना नहीं है। उसके बाद बोलते हैं कि जो हो गया सो हो गया, मतलब ये है कि उसको रख के बैठ नहीं जाना है कि हमने बहुत बड़ा पाप कर दिया इस पोर्शन को या इस सब्जेक्ट को या इस टॉपिक को पढ़ने के लिए। हमें क्या करना है, उसको जो हो गया सो हो गया, अपनी त्रुटि का सुधार करना है और आगे बढ़ना है, क्योंकि हमारा मुख्य उद्देश्य है एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस पाना, मतलब हमें सरकारी नौकरी लेना है, मतलब लेना है। इसी के साथ आइए स्टार्ट करते हैं हमारा भारतीय इतिहास का जो सत्र चल रहा है। कुछ इस प्रकार से देख सकते हैं कि प्राचीन पोर्शन भारत का इतिहास हमारा विषय है। प्राचीन पोर्शन हम कवर कर रहे हैं। मगध साम्राज्य 16 महाजनपदों में सबसे शक्तिशाली साम्राज्य मगध साम्राज्य की चर्चा हो रही है, जिनके राजवंशों के बारे में हम धीरे-धीरे पढ़ते जा रहे हैं और उससे जो प्रश्न पूछे जाते हैं उन प्रश्नों को इसमें हम देख रहे हैं, ठीक। और जो पूछे जा सकते हैं उन तथ्यों को भी देखा जा रहा है, ठीक है। तो याद रखिएगा, smart study based quick revision format में जो सेशन चल रहा है उसे आराम से सारा चीज़ अच्छी तरह से कवर करते जाइए। आपका जब परीक्षा आएगा, आपकी परीक्षा पास आएगी तो याद रखिएगा बहुत ही कारगर होगा। आइए आगे बढ़ते हैं। तो शिशुनाग और नंदवंश के बारे में आज पढ़ेंगे। उससे पहले देखेंगे कि ये 16 महाजनपदों का बार-बार बोलता हूं कि इनके महाजनपद और उससे जो राजधानी होती है उससे प्रश्न पूछा जाता है। तो मैपिंग से मैं बार-बार बोलता हूं सारी चीज़ें हमें पढ़ना है, मैप अकॉर्डिंग सारी चीज़ें हमें पढ़ना अनिवार्य है। तो याद रखिएगा छात्रों, इसका मैपिंग करिए और जो है आप अच्छी तरह से जितने भी स्टेट है, जो वर्तमान में स्टेट है, वहाँ कौन-कौन से महाजनपद रहे हैं उससे रिलेटेड सारी चीज़ें याद करते जाइए। राज्य एवं राजधानी से प्रश्न पूछे जाता है, जैसे पंचाल की राजधानी अक्षित्र है, कौशल की राजधानी श्रावस्ती, वत्स, वत्स की राजधानी कौशाम्बी है, ठीक है। तो इस प्रकार से कौशाम्बी है, सॉरी कौशाम्बी नहीं कौशाम्बी है। तो इन सब सारी चीज़ों को हमें पढ़ना अनिवार्य है, क्योंकि इससे सीधा-सीधा प्रश्न जोड़ी मिलाओ और से प्रश्न पूछे जाते हैं। तो याद रखना है कि हमें ये याद होना चाहिए मैप ओरिएंटेड, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं। हम चर-, चर्चा कर रहे हैं मगध साम्राज्य की। किसकी चर्चा कर रहे हैं? मगध साम्राज्य। अब मगध साम्राज्य की जब चर्चा कर रहे हैं तो पिछली कक्षा में हमने हर्यक वंश के बारे में पढ़ा था, और जब हमने हर्यक वंश के बारे में पढ़ा तो उसके शासन करने वाले जितने भी राजा थे उनके बारे में हमने चर्चा की, जिन्होंने अपना साम्राज्य जो है धीरे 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 विस्तारित कर लिया। पहले राजा रहे बिंबिसार, देन उसके बाद रहे अजातशत्रु, अजातशत्रु के बाद उदयन और उदयन के बाद आपके नागदशत जो कि एक अयोग्य शासक रहे, उनकी हत्या करके कौन शिशुनाग जो है अपने मगध साम्राज्य में स्थापित हो गए। अब उसको जो है हमें सीक्वेंसली पढ़ना है। आइए मैप अकॉर्डिंग भी पढ़ेंगे, साथ में डिटेलिंग भी देखेंगे। यहाँ देखिए हर्यक वंश जो हमने पढ़ा, पहले एक बार रिवाइज कर लेते हैं सारी चीज़ें, देन उसके बाद हम शिशुनाग वंश स्टार्ट करते हैं। सॉरी, अब यहाँ देख सकते हैं हर्यक वंश है ना, हर्यक वंश हमें पढ़ना है। उसके बाद हम शिशुनाग और नंद वंश को आज कवर करेंगे। मौर्य का अलग से क्लास आएगा जिस, जिसका हम प्लेटफॉर्म पहले तैयार कर लेंगे, देन उसके बाद हम स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो ये हमें पढ़ना है मगध साम्राज्य में इतना, ठीक। अब उसके बाद देखिए हर्यक वंश का, हर्यक वंश की जानकारी जो है हमें जानकारी से आशा ये है, सोलह महाजनपद की जानकारी मैंने बताई थी कि बौद्ध ग्रंथ अंगुत्तर निकाय और आपका भगवती सूत्र जैन ग्रंथ से हमें प्राप्त होता है। तो वैसे ही बिंबिसार जो है इसके संस्थापक रहे हर्यक वंश के, और बिंबिसार की कहानी अगर देखें तो इन्होंने अपनी साम्राज्य विस्तार की नीति के लिए ये बहुत प्रसिद्ध है ये। और याद रखना है कि इन्होंने जो नीति बनाई वो कुछ इस प्रकार से है, विवाह, युद्ध एवं मैत्री नीति अपनाई थी, जिसमें कि आपका विवाह नीति से भी इन्होंने बहुत सारे साम्राज्य को शामिल किया अपने अंतर्गत। युद्ध की नीति से जो है अंग एवं चंपा को भी अपने अंतर्गत रखा, ठीक है, अंग एवं चंपा को अपने अंतर्गत रखा। देन उसके बाद आपका दोस्ती यानी मैत्री नीति से अवंती वाले क्षेत्र को अपने राजवैद्य चंड प्रद्योत को भेज के क्या किया, अवंती वाले क्षेत्र को भी अपने अधीन कर लिया। तो इनकी नीति बहुत अच्छी थी। लेकिन बात ऐसे दरअसल अगर क्विक रिवीजन फॉर्मेट में से देखें तो ये जो है बहुत ही क्या थे, जीवट राजा थे, मतलब प्रशासन अपना अपना शासन छोड़ना ही नहीं चाहते थे। तो हुआ ये कि उनके पुत्र अजातशत्रु ने उनकी हत्या कर दी और हत्या करने के पश्चात जो है क्या हुआ आपका, इन्होंने अपना शासन संभाल लिया अजातशत्रु ने। अब अजातशत्रु के अगर शासनकाल देखें तो ये जो बहुत ही ज़्यादा वृहद एवं व्यापक रहा। जैसे कि इनका जो है ज़्यादा इन, जैसे इनके पिता ने जो है आपका नीति अपनाई मैत्री और युद्ध और विवाह की नीति, तो इनकी नीति जो अधिकतर रहती थी आपकी युद्ध नीति के तहत रहती थी। वज्जी वाला क्षेत्र हो गया, काशी वाला क्षेत्र हो गया, इसको इन, इसको जो है इन्होंने युद्ध के द्वारा जीता। और जो है इन्होंने जो राजगृह जो आपका क्या बोलते हैं इनकी राजधानी रही है उसको बहुत ही मजबूत बनाया। इतने, इतने, इतनी चीज़ें हमें इसमें याद रखनी है। देन उसके बाद इस इनके में याद रखना है कि इन्होंने ही प्रथम बौद्ध संगीति कराई गौतम बुद्ध की मृत्यु के पश्चात, ठीक है। इन्होंने क्या करवाया आपका, गौतम बुद्ध की मृत्यु के पश्चात इन्होंने ही जो है प्रथम बौद्ध संगीति करवाई और प्रथम बौद्ध संगीति में इन्होंने जो है आपका महाकश्यप को अध्यक्षता दी, ठीक है। सुत्त पीटक और विनय पीटक का निर्माण हुआ, ठीक है, उसी समय जो है आपका संकलन हुआ, मतलब रचना हुई, ठीक है। तो उसके बाद जो है आपका आते हैं उदयन। अब ये भी जो है अपने पिता के समान शासन छोड़ना ही नहीं चाहते थे। उसके बाद उदयन आए और उदयन ने क्या किया, अजातशत्रु को हत्या कर दी। इसी वजह से हर्यक वंश को पितृहंता वंश कहा जाता है, ठीक है। और साथ में याद रखना है कि इन्हें जो है श्रेणिक के नाम से जाना जाता है पुराणों में, और आपका अजातशत्रु को कुणिक के नाम से जाना जाता है। उदयन में याद रखना है कि पाटलिपुत्र शहर का निर्माण कराया इन्हें और पाटलिपुत्र को राजधानी बनाई, ठीक है। उसके बाद ये जो है अपने बेटे द्वारा नहीं मारे गए, इन्होंने जो है समझ गए थे, ये समझ गए कि आपका अब जो है ये जो निरंतरता चलते हुए आ रही है, कहीं ना कहीं नागदशक मेरे को मार देगा, इसीलिए जो है इन्होंने समझदारी के साथ जो है नागदशक को क्या दे दिया, अपना शासन दे दिया, प्रशासन दे दिया, और आपका नागदशक जो है आपका शासन में बैठ गए मगध साम्राज्य के। याद रखना है नागदशक एक अयोग्य शासक था और इसी का ही सेनापति था शिशुनाग।
इसी के ही सेनापति थे शिशुनाग, और शिशुनाग जो है उन्होंने किसकी हत्या कर दी? नागदशक की हत्या कर दी और शिशुनाग वंश प्रारंभ हो गया। अब शिशुनाग वंश में किन किन राजाओं के बारे में जानना है, यहाँ देख सकते हैं मगध साम्राज्य शिशुनाग। सबसे पहले आएंगे आपके शिशुनाग, देन उसके बाद आपके कालाशोक, कालाशोक के बाद आखिरी राजा आएंगे आपके नंदीवर्धन। अब इनके बारे में भी कहानी पढ़ते हैं, आइए आसानी से समझते हैं। देखिए यहाँ देख सकते हैं आप, शिशुनाग जो है उन्होंने पाटलिपुत्र से राजधानी कहाँ ले गए? वैशाली। वैशाली में जब राजधानी बना लिए तो सांस्कृतिक रूप से इसे बहुत अच्छी तरह से संपन्न कर लिया। अब वैशाली जब सांस्कृतिक रूप से बहुत ही संपन्न हो गया, उसके पश्चात जो है मालवा और बंगाल वाले क्षेत्र को इन्होंने विजित किया। ठीक है, यहाँ देख सकते हैं आप, मालवा एवं बंगाल वाले क्षेत्र को इन्होंने विजित किया। और याद रखना है छात्रों, इस, इसी इन्हीं के शासनकाल में जो है आपका ये दे दिए किसको अपना प्रशासन, अपने पुत्र कालाशोक को, जिसे काकवर्ण के नाम से जाना जाता है। अब कालाशोक ने बौद्ध संगीति कराई कहाँ? आपका वैशाली में। जब वैशाली में प्रथम बौद्ध संगीति हुई, उसके पश्चात जो है कालाशोक ने राजधानी परिवर्तन कर लिया, पाटलिपुत्र वापस ले गया और प्राचीन भारत की स्थायी रूप से अगर कोई राजधानी कहा जाएगा तो पाटलिपुत्र हो गई। ठीक है, कंफ्यूजन नहीं लेना है क्योंकि इन्होंने ही जो है आपका द्वितीय बौद्ध संगीति कराया था कालाशोक ने, जो कि वैशाली में कराया था जब उनके पिता ने इन्हें ट्रांसफर किया था अपना शासन। ठीक है, तो इस प्रकार के तथ्य याद रखना है। द्वितीय बौद्ध संगीति कराई जिसमें कि सभा कामी ने अध्यक्षता की। हम बौद्ध धर्म पढ़े थे जब, buddhism जब हम पढ़े थे तो उसमें सारी चीज़ें मैंने आपको अच्छी तरह से बताया है। ठीक है, आइए उसके बाद आखिरी राजा आते हैं नंदीवर्धन। और नंदीवर्धन के सॉरी नंदीवर्धन के जो है आपके क्या बोलते हैं सेनापति रहे हैं, वो जो है रहे महापद्मानंद। और महापद्मानंद ने किसकी हत्या कर दी? नंदीवर्धन की हत्या कर दी। अब जब नंदीवर्धन की हत्या हो गई तो आपका कौन सा वंश आ गया? नंद वंश आ गया। ठीक है, इसी के बारे में प्रश्न करेंगे, इसी के बारे में चर्चा करेंगे, सारी चीज़ें याद रखना है छात्रों कि हमें स्मार्ट वे पे सारी चीज़ें कवर करना है। जिस पोर्शन से कम क्वेश्चन पूछते हैं तो उस पोर्शन को जो है हम एक कहानी के तौर पे पढ़ के और अच्छे जो प्रति परीक्षा उपयोगी तथ्य हैं उसे भी लेते जाएंगे। ऐसा नहीं कि कोई से पोर्शन से हमेशा कम क्वेश्चन पूछता है, लेकिन प्रतियोगी परीक्षाओं के दृष्टिकोण से किसमें सबसे ज़्यादा भार है और किसमें सबसे कम भार है उसके अनुसार से हमें स्टडी करना चाहिए। तो सारी चीज़ों को अच्छी तरह से पढ़ते जाइए। ठीक है, अब उसके बाद क्या हुआ कि मगध साम्राज्य व्यापक होते गया। सबसे पहले क्या हुआ, अंग एवं चंपा को जो है बिंबिसार ने जो है अपने क्षेत्र में लेके आए। उसके बाद आपका अवंती वाला क्षेत्र आया, वज्जी और काशी वाला क्षेत्र जो है अजातशत्रु ने शामिल कर लिया। उदयन ने भी बहुत सारे युद्ध किए और अपना साम्राज्य विस्तार कर लिया। अगर नक्शे में देखा जाए तो कुछ इस प्रकार से मगध साम्राज्य जो है वो अच्छी तरह से विस्तृत हो गया। कहाँ से? यहाँ से अगर देखा जाए तो व्यापक रूप से विस्तृत हो गया। और ये किसके अधीन में आ गया? नंदवंश के आय तक के महापद्मानंद के अधीन में आ गया। अब जब महापद्मानंद के अधीन में आया तो याद रखिएगा महापद्मानंद जो थे वो एक शूद्र राजा थे। कौन से राजा थे? शूद्र राजा थे। मगध साम्राज्य का शूद्र शासक अगर पूछा जाए प्रश्न में तो याद रखना है कि महापद्मानंद प्रथम शूद्र शासक रहा है मगध साम्राज्य का, ठीक है, परीक्षा के दृष्टिकोण से। और याद रखना है कि इन इन्होंने अपनी उपाधि धारण कर ली कि मैं जो है क्षत्रियों का अंत करने वाला हूँ, महाक्षत्रांतक के रूप में इन्होंने अपनी उपाधि धारण की, ठीक है। और सर्वप्रथम कहाँ? कलिंग में। Kalinga in the sense Orissa वाला क्षेत्र जो है आपका, फिर से मैं नक्शे की तरफ लेके जाता हूँ आपको, एक बार अच्छी तरह से कहानी देख लेते हैं। उड़ीसा वाला जो क्षेत्र है यहाँ इन्होंने आक्रमण किया। इसकी जानकारी हाथी गुफा अभिलेख, खारवेल के अभिलेख से हमें प्राप्त होती है। और याद रखिएगा छात्रों, इस बात को दिमाग में बैठा लेना है कि कलिंग युद्ध से हमेशा प्रश्न पूछा जाता है और वहाँ से अभिलेखों से प्रश्न पूछा जाता है। तो जब हम अशोक वाला पोर्शन करेंगे तो अशोक के अभिलेख से प्रश्न पूछा जाता है। देन हम जब रुद्रदामन जूनागढ़ का अभिलेख, एरन अभिलेख, भानुगुप्त का, ये सब सारे अभिलेख हमें याद होना चाहिए, तो उसका प्रॉपर एक सेगमेंट बना लेंगे और सब प्रॉपर उसका एक क्लास कर लेंगे, मैप ओरिएंटेड सारी चीज़ें याद कर लेंगे, ठीक है। तो याद रखना है हाथी गुफा अभिलेख उड़ीसा में कलिंग से प्राप्त हुआ, जिसमें पता चलता है कि महापद्मानंद ने आक्रमण किया था कहाँ? कलिंग में, और किसके लिए? हाथियों के लिए आक्रमण किया था, ठीक है। उस समय का हाथी जो है अभी का मान के चलिए तोप वगैरह हो गया, उस प्रकार से यूज होता था, ठीक है। तो यहाँ देख सकते हैं आप मगध साम्राज्य ऐसे व्यापक हो गया, ठीक। अब देखो आगे बढ़ते हैं, उसके बाद कौन आया भाई? धनानंद आए, ठीक है। कहीं धनानंद मिलेगा, कहीं घनानंद मिलेगा, तो कंफ्यूज नहीं होना है। कौन आए? घनानंद। अब जब घनानंद आए तो इन्हें सारा प्लेटफॉर्म बना हुआ मिला हुआ था, और ये व्यक्ति थोड़े से किस प्रकार के थे समझ सकते हैं आप, थोड़े अय्याश टाइप के थे। इन्हें मतलब नृत्य देखना और आपका मदिरा सेवन करना, इन सब सारी चीज़ों का बहुत शौक था। ये अपना आराम से शासन कर रहे थे, ठीक है भाई, कर रहे हैं। लेकिन उसी समय ये हुआ छात्रों, फिर से मैप की तरफ लेके चलता हूँ मैं, बार बार मैप की तरफ इसीलिए लेके आता हूँ, याद रखिएगा, एक बार ये देख लिए। अब आते हैं हम मैप की तरफ। उसी समय आपका कंबोज तो चले गया था, लेकिन याद रखिएगा गंधार की राजधानी थी, इसको एक साथ मिला लेते हैं, गंधार की राजधानी थी तक्षशिला, और तक्षशिला वाले क्षेत्र में 326 ईसा पूर्व में के आसपास जो है आपका सिकंदर महान आक्रमण करने वाला था, ठीक है, और आक्रमण कर ही दिया। और यहाँ के राजा थे तक्षशिला के कौन? आम्भिक। कौन थे? आम्भिक। आम्भिक ने डर के मारे क्या कर लिया, आपने अधीनता स्वीकार कर ली सिकंदर की, क्योंकि आम्भिक जो है वो पारिवारिक दृष्टिकोण से या आपका सामाजिक दृष्टिकोण से ठीक व्यक्ति नहीं था, और आपका क्या बोलते हैं, उन्होंने अधीनता उसने अधीनता स्वीकार कर ली किसकी? सिकंदर की। अब उसने जब सिकंदर की अधीनता स्वीकार कर ली तो उसके बाद सिकंदर और चाहा, कि अब जो है हम मुझे और साम्राज्य विस्तार करना है, क्योंकि सिकंदर की पूरे अखंड भारत में पहली जीत थी, ठीक है, अपने आप फ्री फंड में मिल गया, डरपोक था, क्या कर दिया, समर्पण कर दिया। तो उस समय याद रखना है कि यहाँ थे एक राजा सिंध वाले क्षेत्र में, पोरस, पुरु के नाम से प्रसिद्ध है वो, पोरस और पुरु, जिसे आपका पुरु भी कहा जाता है, पोरस या पुरु। तो पुरु जो है या पोरस जो है, उनका जो है उनके ऊपर आक्रमण किया किसने, सिकंदर और आम्भिक मिलके। जब सिकंदर और आम्भिक दोनों मिलके पोरस के ऊपर जब आक्रमण किए तो याद रखना है पोरस पराजित हो गए। लेकिन पोरस एक जो है आपके बहुत ही क्या कहना चाहिए शक्तिशाली एवं जो है बहुत ही प्रतापी राजा थे, बहुत ही प्रतापी राजा थे। और याद रखना है कि ये जो है सिकंदर की अधीनता स्वीकार न करने से मना कर दिए। लेकिन भाई क्या कर दे, है ना, मरता नहीं क्या नहीं करता, इस टाइप को एक उदाहरण ले सकते हैं। उस समय क्या हुआ आपका, आपका पोरस ने क्या कर ली, अधीनता स्वीकार कर ली। किसकी, आपका आ, सिकंदर की। और सिकंदर की अधीनता जो है स्वीकार करनी पड़ी उसको किसी वजह से, किस वजह से, क्योंकि वो हार चुके थे युद्ध में। और किसकी वजह से, षड्यंत्र से। आम्भिक ने सारी चीज़ें बता दी, सारा पोल खोल दिया उसका कि इसके पास इतनी इतनी सेना है और हम इस प्रकार से इस इस द्वार क्षेत्र से जो है इसको हरा सकते हैं। तो पोरस हार गया। अब पोरस ने भी क्या कर लिया, आपका अधीनता स्वीकार कर ली, किसकी, आपका सिकंदर की। लेकिन याद रखना है छात्रों, यहाँ देख सकते हैं आप, मैंने बताया तक्षशिला जो है आपका गंधार की राजधानी तक्षशिला, यहाँ एक विश्वविद्यालय रहा है और विश्वविद्यालय के प्रोफेसर थे चाणक्य, जिन्हें विष्णुगुप्त के नाम से भी जाना जाता है, कौटिल्य के नाम से भी जाना जाता है और गुनीपुत्र के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि गुनी इनके पिता का नाम था। तो क्या हुआ, इन्हों इनको जो है पता चला कि सिकंदर जो है वो दो राज्य जीत गया है, ठीक है। अब जो है वो झेलम नदी के आगे बढ़ेगा। इस टाइप का यहाँ से जो है झेलम नदी निकली हुई है, झेलम नदी के उस पार सिकंदर की सेना किसके किसके साथ, पुरु और आप पोरस के साथ और आपका आम्भिक के साथ, वो जो है यहाँ धीरे से बढ़ेगी। और आपका ये बंगाल की खाड़ी वाले क्षेत्र से भी जो है नियारकस जो उनका एक सेनापति था, नौसेना प्रधान था, वो भी जो है एंट्री लेने वाला था। तब क्या हुआ आपका, यहाँ तुरंत इन्होंने क्या किया, आपका आ गए किधर, मगध साम्राज्य। और मगध साम्राज्य काफ़ी व्यापक हो चुका था। लेकिन जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया कि उस समय धनानंद जो था, घनानंद जो था, वो जो है अय्याश किस्म का राजा था। अब जब प्रोफेसर चाणक्य जब उनके पास गए तो चाणक्य का अपमान करके घनानंद ने उन्हें भगा दिया, ठीक है, उन्हें बहिष्कार कर दिया, उनका बहिष्कार कर दिया। और उसी समय उनकी शिखा खुल गई और उन्होंने वचन दिया कि मैं शिखा तब तक नहीं बांधूंगा जब तक कि मगध साम्राज्य से या भारत के साम्राज्य से तुझे हटा ना दूं। फिर वो वापस आए किधर, आपका झेलम नदी के किनारे तक्षशिला। तक्षशिला में उनके छात्र थे, उनके शिष्य थे chandragupta maurya. और chandragupta maurya को उन्होंने बताया कि सिकंदर वहाँ से आ रही है, ऐसी ऐसी सेना है उसकी, हमें सेना में गुप्तचर के रूप में घुसना है और आपका उनको भगाना है यहाँ से। तब गुनीपुत्र चाणक्य, कौटिल्य और विष्णुगुप्त ने यह किया कि आपका सारे वहाँ के जितने भी सेना वाले थे उन लोग को बताते गए कि भारत जो है देवों की भूमि है, वहाँ जाने से लोग जो है मर जाते हैं, श्रापित हो जाते हैं, वाले मतलब झेलम नदी पार करने से जो है आपका मरते जाते हैं, मतलब कि उनका प्राण त्याग हो जाता है, उनकी मृत्यु हो जाती है। तो याद रखना है छात्रों कि ये अफवाह जो है अभी अगर वर्तमान की स्थिति में समझें तो स्त्री मूवी देखे होगे ना, ठीक है, नहीं देखे हो तो देखने मत भिड़ जाना, यूट्यूब में जो है आपका क्लिप रहती है। तो उसमें क्या बताया गया, उसमें क्या दिखाता है कि बहुत सारी अफवाह फैलती है, जिसे अफवाह के कारण जो है रात के वहाँ कोई निकलता नहीं है बाहर, स्त्री आएगी, है ना, निम्नलिखित स्त्री से बचने के निम्नलिखित उपाय हैं, ऐसा बताते हैं ना, एक एक्टर हैं जो उनका नाम तो नहीं मालूम मुझे। तो उसी प्रकार से यहाँ क्या फैलाया गया, आपका अफवाह फैलाया गया और लोग जो है सैनिक जो है मरते गए। और जब मरते गए तो याद रखना है कि आपका सिकंदर जो है वापस लौट गया और बेबीलोन में उसकी मृत्यु हो गई। सिकंदर की बीवी का नाम रेक्सोना रहा है, ठीक। उसके जो है आपका थल सेना प्रमुख थे जो सेल्यूकस निकेटर, वो नहीं गए थे। सेल्यूकस निकेटर जो है आपका याद रखिएगा रुक गए थे, वो बिल्कुल उनको समझ में आ गया था कि किसी न किसी प्रकार का अफवाह है। लेकिन नियारकस जो था आपका थल सेना प्रमुख, सॉरी आपका जल सेना प्रमुख, वो जो है आपका वापस चले गया, ठीक है। तो इस प्रकार से घटना हुई और आपका एंड ऑफ द डे हुआ ये कि chandragupta maurya और चाणक्य ने जो है आपका किसे भगा दिया, सिकंदर को भगा दिया। और चंद्रगुप्त और चाणक्य ने फिर उसके बाद आपका तक्ष सॉरी मगध में हमला किया और मगध में हमला करने के पश्चात धनानंद को पराजित किया और मौर्य शासन सामने आया। तो आइए इसे आसानी से समझ सकते हैं, इतनी कहानी याद रखना है। अब परीक्षा उपयोगी तथ्य देखते हैं। यहाँ देख सकते हैं आप नंद वंश के बारे में कि महापद्मनंद इसके क्या थे, संस्थापक थे। रिवाइज करना है तुरंत फट से जितनी कहानी बताया हूँ। महापद्मनंद साम्राज्य का प्रथम शूद्र शासक था। महाचतरांतक की उपाधि धारक धारण की और आपका एक राष्ट्र की उपाधि धारण की तब जब इन्होंने आपका कलिंग में आक्रमण किया। उसके बाद जो है कलिंग विजय की जानकारी खालवेल खारवेल का हाथी गुफा अभिलेख हमेशा पूछता है, याद रखिएगा। उग्रसेन ने इसे महाबोधि वंश के नाम से जाना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं धनानंद। धनानंद जैसे कि मैंने बताया कि मगध साम्राज्य का सबसे विशाल सेना वाला शासक था, इसीलिए इसे क्या था, घमंड था, ठीक है। और याद रखना है कि आपका इनके शासनकाल में 326 ईसा पूर्व में सिकंदर ने भारत में पश्चिम तट पर आक्रमण किया और इसे ही झेलम का युद्ध, वितस्ता का युद्ध, झेलम नदी का प्राचीन नाम वितस्ता, वितस्ता है, तो याद रखना है वितस्ता का युद्ध या हाइड स्पीच का युद्ध भी कहा जाता है। तो इन सब सारी चीज़ों को याद रखना है। सिकंदर का समकालीन अगर पूछा जाए तो कौन सा राजा रहा है आपका, धनानंद। ठीक है, आइए अब जो है हमारा प्रश्न सत्र प्रारंभ होता है, प्रश्न करते हैं इसके आराम से। मालवा क्षेत्र पर मगध की सत्ता पर विस्तार निम्न में से किसने शासन का, किसके शासनकाल में हुआ? याद रखिएगा मालवा क्षेत्र, मालवा और बंगाल वाले क्षेत्र में अगर किसी का सबसे पहले आपने अपना प्रशासन फैलाया तो याद रखना है शिशुनाग ने। ठीक है, शिशुनाग वंश के संस्थापक शिशुनाग ने जो है मालवा क्षेत्र को व्यापक किया। ठीक है, मगध में नंद वंश का संस्थापक कौन था? सीधा सीधा आंसर है महापद्मनंद होगा आसपास, महानंदनी नहीं, महापद्मानंद। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, आइए अगला है प्रश्न यहाँ, मगध का कौन सा सम्राट अपरो परशुराम के नाम से जाना जाता था? याद रखना है छात्रों, एक राठ और आपका महाक्षत्रांतक और आपका अपरो परशुराम के नाम से जाने जाने वाला महापद्मानंद था। ठीक, आगे बढ़ते हैं ये अगला प्रश्न है, नंद वंश के पश्चात मगध पर किस राजवंश ने शासन किया? नंद वंश के बाद मैंने बताया कि chandragupta maurya ने आक्रमण करके मगध साम्राज्य को विजित किया और चाणक्य के साथ जो है आपका प्रशासन किया मौर्य प्रशासन ने। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, आइए अगला प्रश्न है, राजा नंद का उल्लेख करने वाला अभिलेख प्रमाण है। खारवेल का हाथी गुफा अभिलेख से पता चलता है कि राजा नंद ने कलिंग में आक्रमण किया था। किसके लिए? हाथी के लिए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, आइए अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित मगध राजवंशों को कालाक्रम अनुसार व्यवस्थित करिए। ठीक है, सबसे पहले तो हर्यक होगा भैया, तीन नहीं होगा, क्षमा चाहूंगा, चार होगा, तो फोर दिख रहा है किसमें, यही आंसर होगा इसका। ठीक है, तो हर्यक वंश हो गया, देन उसके बाद नंद, हर्यक वंश, शिशुनाग वंश नहीं हो गए, शुंग वंश है। ठीक, तो हर्यक वंश, नंद वंश, मौर्य वंश, फिर शुंग वंश। शुंग वंश के बारे में भी पढ़ेंगे, लेकिन हम सेगमेंट वाइज बांटते जा रहे हैं सब सारी चीज़ों को, तो कंफ्यूज नहीं होना है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं ये अगला है, सिकंदर के हमले में के समय उत्तर भारत का निम्नलिखित राजवंशों में से किस एक का शासन था? ओके ठीक है, सिकंदर के आक्रमण के समय में किसका शासक था, शासन था? नंदवंश का। कब? तीन सौ आपका छब्बीस बीसी। ठीक, आगे बढ़ते हैं ये निम्नलिखित में से मगध का कौन सा राज्य सिकंदर महान के समकालीन था? राज्य राजा होगा जी, ठीक है, सिकंदर महान के समकालीन था। याद रखना है धनानंद क्या था? सिकंदर महान के समकालीन था। ठीक है, तो राज्य होगा, रा, सॉरी राज, राजा होगा, राज्य नहीं होगा। उस वीर भारतीय का नाम बताइए जिसे सिकंदर ने झेलम के तट पर हराया। याद रखिएगा, वितस्तता का युद्ध, हाइड स्पीच का युद्ध या झेलम नदी का युद्ध सिकंदर और पोरस के बीच में हुआ, तो यहाँ पर होगा आपका पोरस, ये रहा पुरु। ठीक है, आगे बढ़ते हैं ये अगला है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सिकंदर के साथ भारत नहीं आया था? याद रखिएगा, नियार्कस आया था। ठीक है, अनोसिक्रिटिस यस आया था ये भी, आर अरिस्टोब्लूस ये भी आया था। ये लोग सब सेना प्रमुख थे अपने अपने क्षेत्र में। नियार्कस मैंने बताया कि आपका जल सेना प्रमुख थे। डाइमेकस, डाइमेकस जो है आपका वो बिंदुसार के शासनकाल में आया था। बिंदुसार को अभी पढ़ेंगे इसके बाद, तो याद रखना है। उसी प्रकार आज का जो प्रश्न है वो कुछ कुछ इस प्रकार से है, एकदम सोच और समझ के जो है आपका इसका उत्तर देना है। क्या लिखा है? भारत में सिकंदर की सफलता निम्न कारणों से थी।
उस समय भारत में कोई केंद्रीय सत्ता नहीं थी, उसकी फौज बेहतरीन थी, उसे देशद्रोह शासकों से सहायता मिली, वह एक अच्छा प्रशासक था। नीचे के कूटों के अनुसार बनाइए इसे, ठीक है। तो आप बनाएंगे, आप लोगों के लिए है ये, ठीक। अगले जो पिछला जो कक्षा हुआ है उसका प्रश्न कुछ इस प्रकार से है, अजातशत्रु के वंश का नाम था हर्यक वंश, ठीक है। बहुत सारे बच्चों ने सही आंसर दिया है, मैं उनको बहुत बहुत शुभकामनाएं देना चाहूँगा, उनका मनोबल का उनका उत्साहवर्धन करना चाहूँगा। इसी के साथ इजाज़त चाहूँगा छात्रों, जय हिंद, जय भारत।